जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK jobs Gyan में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं HP MILKFED के द्वारा रिक्वायरमेंट जारी की गई है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो Peon Chowkidar, Cleaner, Salesman, Guest House Attendant की इसमें आपको अलग अलग वैकेंसी जारी की। तो दोस्तों, आगे हम आपको इसका पूरा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताएंगे और आप इसका फॉर्म कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में भी पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल Sk Jobsgyan को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को दबाएं ताकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही और नई नई वैकेंसीज की डिटेल लेकर आते रहें। तो दोस्तों, ये HP MILKFED की ऑफिशियल वेबसाइट है जिसमें आपको वैकेंसीज जारी की गई हैं। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी वैकेंसीज हैं वो है advertisement for the post of salesman के लिए, गेस्ट हाउस अटेंडेंट के लिए, क्लीनर के लिए, चौकीदार के लिए और पीएन के लिए आपको इसमें अलग अलग वैकेंसीज जारी की गई हैं। तो दोस्तों, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जो है डायरेक्ट इस पेज पर ओपन हो जाओगे और यहां से आप अपनी एडवर्टाइजमेंट चेक कर सकते हो। तो दोस्तों, जैसे हम सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट फॉर द सेल्समैन के ऊपर क्लिक करेंगे तो इसकी जो एडवर्टाइजमेंट है वो यहाँ से डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों, इसमें आपको एडवर्टाइजमेंट दी गई है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी वैकेंसी है सेल्समैन की वो आपकी एक पोस्ट दी गई है डेली वेजेस पे, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए है। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी वो टेंथ प्लस टू पास होना चाहिए और इसमें एज लिमिट अठारह से पैंतालीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों, इसके बाद इसकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो आपको पाँच सौ रुपये होगी जनरल कैटेगरी के लिए और ढाई सौ रुपये रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए। डी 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 बनवाना पड़ेगा आपको favour of HP State Cooperative Milk Product Federation Limited Totu Shimla two के नाम से आपको इसका डीडी बनाना पड़ेगा। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके एप्लीकेशन फॉर्म की। तो इसमें आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया गया है जो आप इसे डाउनलोड कर अपने फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसको आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और ये पूरा भरने के बाद आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हम सेकंड पोस्ट की, जो कि है गेस्ट हाउस अटेंडेंट की। तो दोस्तों, इसकी भी आपको यहाँ पर पीडीएफ दी गई है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको एडवर्टाइजमेंट जारी की गई है जो कि गेस्ट हाउस अटेंडेंट की है। तो दोस्तों, इसमें भी आपको दो पोस्टें जारी की गई हैं डेली बेसिस पर, जिसमें आपको जनरल कैटेगरी के लिए है। तो दोस्तों, इसके लिए आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी आपकी टेंथ पास होनी चाहिए और आपके पास वन ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए होटल मैनेजमेंट का। तो दोस्तों, इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो अठारह से पैंतालीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों, इसकी भी जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ है और रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए ढाई सौ रुपये है। इसका भी आपने डीडी बनवाना है। तो दोस्तों, इसके नीचे आपको इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा दिया गया है, वो आप इसे डाउनलोड कर यहाँ से अपने फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो दोस्तों इसके बाद जो नेक्स्ट पोस्ट है advertisement for the post of cleaner की, तो आप क्लीनर के ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ से इसकी भी एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड हो जाएगी। तो दोस्तों क्लीनर की इसमें आपको पांच पोस्टें दी गई हैं, जिसमें जनरल की तीन है, ओबीसी की एक है और एक्स सर्विसमैन की एक है। तो दोस्तों इसके लिए आपका जो है टेंथ पास होना ज़रूरी है और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए working in chilling plant, dairy plant, laboratory इत्यादि में आपका जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए दो साल का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें जो आपकी एज लिमिट दी गई है वो अठारह से पैंतालीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों इसके बाद एलिजिबिलिटी फॉर रिक्वायरमेंट आपको यहाँ पर दी गई है, वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं इसकी प्रोसेसिंग फ़ीस की, तो इसमें जनरल कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी और रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए ढाई सौ रुपये फ़ीस है। इसका भी आपने डीडी बनवाना है। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा दिया गया है, वो आप यहाँ से डाउनलोड कर इसके इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं चौकीदार की, तो चौकीदार की भी इसमें आपको एडवर्टाइजमेंट दी गई है। तो दोस्तों चौकीदार की इसमें आपको टोटल तीन पोस्टें दी गई हैं, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए है। तो दोस्तों इसके लिए आपका जो है टेंथ क्लास पास होना ज़रूरी है और आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए chilling plant, dairy plant, laboratory, store इत्यादि में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करें इसकी एज लिमिट की, तो इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो अठारह से पैंतालीस साल तक दी गई है और इसमें जो आपकी प्रोसेसिंग फ़ीस है जनरल के लिए वो पाँच सौ रुपये रखी गई है। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको इसका एप्लीकेशन परफॉर्मा दिया गया है, वो आप यहाँ से डाउनलोड कर इसका प्रिंट आउट निकाल कर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बाद जो पीएन की एडवर्टाइजमेंट है वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों पीएन की इसमें आपको टोटल तीन वैकेंसीज दी गई हैं, जिसमें जनरल की एक है, ईडब्ल्यूएस की एक है और एक्स सर्विसमैन के लिए भी एक वैकेंसी दी गई है। तो दोस्तों इसके लिए आपका मैट्रिक और मिडल प्रेफरेंस पास होना चाहिए तो और आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए विलेज डेयरी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करें इसकी एज लिमिट की, तो एज लिमिट इसमें अठारह से पैंतालीस साल तक दी गई है। तो दोस्तों इसमें भी जो आपकी प्रोसेसिंग फ़ीस है वो पाँच सौ रुपये रहेगी जनरल के लिए और ढाई सौ रुपये रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए। तो दोस्तों इसके बाद इसमें आपको इसका परफॉर्मा दिया गया है, जो आप इसे डाउनलोड कर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी पोस्टों के रिगार्डिंग अगर आपकी कोई क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।